ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा कभी भाजपा के कदावर नेता रहे घंशाम तेवाडी ने कॉंग्रिस में शामिल होने के साथ ही अपने वजूद का एहसास करवा दिया वे खुद तो चुनावी मैदान में नहीं उतरे लेकिन कॉंग्रिस ने उनके कहने से जालावाड 12 सीट पर उमीदवार जरूर दै किया है पार्टी ने यहां से प्रमूद शर्मा को टिकट दिया है सुत्रों के मुताबिक कॉंग्रिस को जालावाड 12 सी तीन बार के सांसद और सीएम राजे के पुत्र दुश्यन्त सिंग के खिलाफ मजबूत उमीदवार की तलाश थी पार्टी ने घंशामतेवाडी को इस सीट से चुनाव लड़ने के लिए कहा वे खुद तो इसके लिए तयार नहीं हुए लिकिन प्रमोद शर्मा का नाम सुझाया घंशामतेवाडी की सरहा पर कॉंग्रिस ने प्रमोद शर्मा को जालावाड 12 के चुनावी मैदान में उतार दिया है सूतरों की माने तो भाजपा का गढ़ बन चुकी इस सीट पर प्रमोद शर्मा के चुनाव का प्रबंधन तेवाडी देखेंगे वे खुद सीएम राजी के इलाखे में कॉंग्रिस के पक्ष में प्रचार करेंगे आपको बता दे कि तेवाडी भाजपा से नहीं बलकि सीएम राजे से नाराज थे उन्होंने भाजपा में रहते हुए राजे के खिलाफ बाकाइदा मोर्चा भी खोल रखा था इस मोर्चे पर मात खाने के बाद उन्होंने भारत वाहिनी पार्टी बनाई लेकिन यहां भी उनके हिस्से में हार ही आई पार्टी को कोई सीट मिलना तो धूर खुद तेवाडी की सांगनेर में जमानत जब्थ हो गई इस करारी हार से दुखी होकर तेवाडी कॉंग्रेस का दामन थाम चुके हैं कॉंग्रेस में उनका क्या सियासी वुजूद होगा ये अभी तक साफ नहीं है लेकिन वसुन्धरा राजे से लोहा लेने के लिए उन्हें आखिरी मोर्चा मिल गया है प्रमूद शर्मा के बहानी ही सही तिवाडी को अदावत के खेल में उमीद की किरन नजर आई है बारा जहलावाड में प्रमूद घंशाम की जुगलबंदी दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है कहावत को सियासत में सच करती है प्रमूद शर्मा भी वसुद्रा राजे से पीड़े ठोकर कॉंग्रिस में आए हैं उन्होंने जहलावाड में राजे के विरोध में कई बार धरने प्रदर्शन किये और रहलिया निकाली घंशाम तिवाडी और प्रमूद शर्मा के पास वसुद्रा राजे से अपनी सियासी अधावत का हिसाब चुकता करने का आखिरी मौगा है ये देखना रोचक होगा कि सियासी रण में हार पर हार देखने की आदी हो चुके तिवाडी इस बार कोई करिश्मा दिखा पाते हैं या नहीं या उम्र के इस पड़ाव पर एक और मात उनके हिस्से में आने के लिए तैयार बैठी है पॉलिटॉक्स ब्यूरो जैपर ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा